नमस्कार। आज के Fellowship of the Flute में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा विषय है Dream In Technicolor. देखिए, टेक्निकलर, सिनेमास्कोप, आईमैक्स, ये सब फिल्मिंग प्रोसेसेस है जिससे आपको जो मोशन पिक्चर्स है वो बड़े दिखते हैं, क्लियर दिखते हैं और अ, बहुत ही ज्यादा रियलिस्टिक दिखते हैं, नजर आते हैं। हमारा जीवन भी एक मोशन पिक्चर है, इजंट it? हमारे परिवार में एक व्यक्ति है, अ, वो स्थायिक है सिंगापुर में, लेकिन काम की वजह से, बिजनेस की वजह से उनका पूरे अ, जग में भ्रमण है, जैसे ईस्ट टू वेस्ट सभी जगह पे। ये व्यक्ति जो है ये केवल ऑल प्लेजर नो वर्क ऐसा भी इनका विचार नहीं है। ये खुद के लिए वेकेशंस भी लेते हैं और ये वेकेशंस में हम, मुझे जो अच्छा लगता है, मतलब उन्हें जो अच्छा लगता है वो भी करते हैं। इन्हें देखकर सभी सदस्य परिवार के, स्पेशली यंगस्टर्स, प्रेरित होते हैं और बोलते हैं क्या बात है, this is life dude. देखिए दोस्तों, मराठी में एक ऐसा कहते हैं, व्यक्ति तितक्या प्रकृति, मतलब जितने व्यक्तियां हैं उतनी प्रकृतियां हैं। उसके अनुसार हर व्यक्ति का सपना अलग है, हर व्यक्ति का रोल मॉडल अलग है, लेकिन हर व्यक्ति का एक रंगीत सपना जरूर है। सब लोग रंगीत सपना, बड़ा सपना देखते हैं, लेकिन जीवन में जो घटनाएं होती है, सुख की दुख की, ये प्रवास में, उसकी वजह से जवानी में जो रंगीन सपने देखे हैं, टेक्निकलर ड्रीम्स देखे हैं, वो मध्य आयु तक मुरझा जाते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट हो जाते हैं। सो आपके ड्रीम्स न मुरझाए, आपके ड्रीम्स हमेशा रंगीन रहे, इसलिए रहस्य हम आज जानने वाले हैं। तो सबसे पहले ध्यान दें इस बात पर कि आप जो, अ, दिन में सपने देखते हो वो आपकी विजन है, ये आपकी विजन है और इसके बारे में जागरूक हो जाइए। और इसके बाद हर समय, हर प्रसंग में आपके कर्म ऐसे बनाते रहे जो कि आपको आपके विजन की दिशा में लेकर जाए, विजन के पास लेकर जाए।
इसके लिए परिश्रम करना, मेहनत करना, ये मनुष्य करता भी है, सपने देखता है, उसके लिए परिश्रम लेना ये भी मनुष्य करता है। लेकिन सभी के सपने, मतलब बहुत ही कम लोगों के सपने साकार होते हैं। इसका कारण क्या है? सो हम उदाहरण के साथ ये थोड़ा सम, समझते हैं। अभी हाल ही में बीएमसीसी कॉलेज है पुणे में, जो कि पुणे का रेप्यूटेड कॉमर्स कॉलेज है, वहां पर मेरा कार्यक्रम था। उसका नाम था sound body sound mind and sound of success. इस कॉलेज में वाइब्रेंट एनवायरनमेंट में ये कार्यक्रम बहुत ही अच्छा हुआ। I enjoyed it thoroughly. और इसी कार्यक्रम में एक ट्वेल्थ के स्टूडेंट ने मुझे एक सवाल पूछा। ये सवाल और उसका जवाब दोनों आज के टॉपिक के लिए रेलेवेंट है, इसलिए ध्यान दें। उसने मुझे पूछा कि मैम, मेरे माता पिता को साधन जो उपलब्ध थे वो मेरी तुलना में कम थे, फिर भी उनकी तुलना में मैं ज्यादा स्ट्रेस में क्यों हूं? मित्रों, सबसे इंपॉर्टेंट सम, बात समझिए यहाँ पर, साधनों की जो उपलब्धता है, उसकी जो क्वांटिटी है, उसके ऊपर स्ट्रेस अवलंबन नहीं है, डिपेंडेंट नहीं है। अभी तक, आज तक जो सुख और दुख के प्रसंग जीवन में आते हैं, उसकी वजह से किसी भी मनुष्य स्ट्रेस से चुका नहीं है, ये सत्य है। लेकिन स्ट्रेसफुल सिचुएशन में जो मनुष्य जो चैलेंजेस है उनसे भाग जाता है, उनसे पलायन करता है, मतलब जब जब व्यक्ति नर्वस होता है, टेंस होता है, कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है, क्रोधित होता है, तब तक तब तक वो आह्वानों से भाग रहा है और इस व्यक्ति के ड्रीम्स जो है, विजन जो है, वो ब्लैक एंड वाइट हो जाती है। ये व्यक्ति सपने देख नहीं सकता, ये मनुष्य सपने देखना ही बंद कर देता है। तथापि जो मनुष्य आह्वानों को स्वीकार करता है, मतलब हर प्रसंग में विनम्रता, प्रसन्नता, आनंद, एंथुजियाज्म, एनर्जी ये मेंटेन कर सकता है, उस व्यक्ति के सपने, उस सब व्यक्ति के सपने साकार होते हैं, खिलते हैं। और ऐसी व्यक्ति के जो सपने हैं वो डे ड्रीम नहीं रहते हैं, तो वो होता है realisation of his dreams in Technicolor in this life.
इसी के साथ जुड़ा हुआ इस टॉपिक से रेलेवेंट भगवत गीता का एक श्लोक मुझे अभी याद आ रहा है, वो ऐसा है। तेजः क्षमा धृतिः शौचमद्रोहो नातिमानिता भवन्ति संपदं दैवीमभिजातस्य भारत। इसका मीनिंग ऐसा है कि पराक्रम, साहस, शुद्धि, द्वेष से मुक्तता, स्थिरता, ये सब संयम के स्वरूप है। और ये संयम भगवान ने, ब्रह्मांड ने बाय बर्थ हर व्यक्ति को दिया है और जो संयमी होता है वही व्यक्ति अपने ड्रीम्स रियलाइज कर सकता है। थोड़ा सा समझाकर आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो आपके विजन के बारे में जागरूक हो जाए, उसके बाद इस विजन को साकार करने के लिए, इस सपने को साकार करने के लिए आह्वानों को स्वीकारने की क्षमता जो है उसे जागरूक करें। और ये जागरूक करने के लिए आपको जो संयम मिला है बाय बर्थ, इसको डेवलप करें, उसे विकसित करें, तभी आप आपके सपने साकार कर पाएंगे। संयम, संयमी वृत्ति मतलब क्या है ये हम जान लेते हैं, क्योंकि संयम ये शब्द को हम बहुत ही लूजली यूज करते हैं। अ, किसी व्यक्ति का खाने पे कंट्रोल नहीं है, किसी व्यक्ति का बोलने में संयम नहीं है, ऐसे तो हम यूज करते हैं। लेकिन संयम मतलब क्या है, इसका मीनिंग सबसे पहले समझ लेते हैं हम। और क्यों समझना है और क्यों संयमी वृत्ति को डेवलप करना है, because आपके जो ड्रीम्स है टेक्निकलर में वो रियलाइज करने हैं आपको इस जीवन में, इसलिए। तो संयम की व्याख्या क्या है, तो यम मतलब मृत्यु, अ, डर, कैलामिटी, इजंट it, या फिर आगतिकता, मतलब you know to become agitated state of mind. So जीवन में कौन सी भी परिस्थिति में, कोई भी विकट परिस्थिति में भी सकारात्मक विचारों को प्राधान्य देना, चाहे वो स्थिति मृत्यु सम हो, चाहे वो स्थिति इलेशन की हो, मतलब जब आपको सम्मान प्राप्त होता है तभी भी सकारात्मक विचारों को प्राधान्य देना, ये याद रखना, ये है संयम, ये है संयमी वृत्ति। और इसी को डेवलप करने की वजह से आप आपके सपने साकार कर पाएंगे। अभी संयमी वृत्ति को हमने ऑलरेडी देखा है, डेवलप करना पड़ता है, it has to be developed. तो ये डेवलप करने के लिए मतलब हमें मिला है बाय बर्थ, लेकिन उसे आपको और भी अच्छा बनाना है, मतलब डेवलप करना है। तो ये डेवलप करने के लिए कुछ नियम हम पालते हैं, कुछ ऑब्जर्वेंसेस पालते हैं, जिन्हें कहा गया है यम।
पतंजलि ऋषि ने उनके योग सिस्टम में ऑलरेडी पाँच यम उल्लेख किए हैं। वो ऐसे हैं, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह और अहिंसा। ये पाँच यम उन्होंने ऑलरेडी ऑब्जर्वेंसेस जो है ये दिए हैं। लेकिन इनका आधुनिक लाइफ में क्या मीनिंग है ये आज हम समझने सम, ये आज हम समझेंगे, इसके बारे में हम आज जानेंगे, जिसकी वजह से संयमी वृत्ति को डेवलप करना आपके लिए आसान हो जाएगा। सो, पहला जो यम है जो आपको ऑब्जर्व करना है वो है सत्य। तो सत्य बोलना, सत्य वचन, ये केवल सत्य यम नहीं है। उल्टा इसकी वजह से आप मुंहफट हो सकते हैं और सत्य से दूर भी जा सकते हैं। प्लीज अंडरस्टैंड, क्योंकि सत्य का, सत्य इस यम का पालन करना मतलब क्या है, तो सत्य के बारे में जागरूक होना, अंतिम सत्य के बारे में जागरूक होना। अर्थात मैं एनर्जी हूं, आप एनर्जी हो, हम सभी इस यूनिवर्सल एनर्जी का हिस्सा है। इस अंतिम सत्य के बारे में जागरूक होना और जागरूक रहना हर वक्त, यह है सत्य, सत्य इस यम का पालन करना। क्योंकि यही सत्य, ये आध्यात्मिक सत्य है और साइंटिफिक सत्य भी है। Everything is energy, isn't it? So दोस्तों, अगर आप इस यम को फॉलो करते हैं, इसको ऑब्जर्व करते हैं, तो क्या होगा, आप कर्म किसी भी सिचुएशन में, कोई भी प्रसंग में आपके कर्म कैसे करने हैं, आ, कैसे रखने हैं, किस प्रकार से पेश आना है, ये सब आपको आराम से आ, आसानी से समझ में आएगा। कब चुप रहना है ये भी आपको आसानी से समझ में आएगा। और इसकी वजह से आप सभी का सम्मान रखते हुए आपका जो एजेंडा है, आपका जो गोल है, उसे भी लोगों के सामने कॉन्फिडेंस के साथ पेश कर पाओगे। और ऐसे ही व्यक्ति इतर औरों के सम्मान के प्राप्त सम्मान के लिए पात्र रहती है, पात्र होती है, और इसी की वजह से आप कीर्तिमान हो सकते हैं, यशस्वी भी हो सकते हैं। सो ऑब्जर्व सत्य and make your dreams dreams realise. जो टेक्निकल ड्रीम्स है उन्हें रियलाइज करें। दूसरा जो यम है वो है अस्तेय। उसे अंग्रेजी में नॉन स्टीलिंग ऐसे कहा गया है, लेकिन इसका इतना ही लिमिटेड मीनिंग नहीं है। इसका पूरा अर्थ हम जानते हैं अभी।
मैं कहती हूँ, या मेरा ऐसा विचार है कि आपके जो हीरोज है, आपके जो रोल मॉडल्स है, उनके स्टाइल को, उनके कोट्स को, उनके लाइफ स्टाइल को जरूर कॉपी करें, लेकिन उनके कॉन्फिडेंस को, फेथ को और कन्विक्शन को भी कॉपी करें, तभी आप सही मायने में अस्तेय इस यम का पालन कर पाओगे। उदाहरणार्थ जैसे मोर पीस है, बांसुरी है, त्रिशूल है, डमरू है, धनुष्य बाण है, ऐसे सब टैटूज का प्रदर्शन करें आप, जरूर करें, लेकिन इन थोर व्यक्तियों ने इन सभी स्टाइल का, इस स्टाइल का उपयोग किस लिए किया था, उन कर्मों को भी फॉलो करें, ये है अस्तेय। अगर आप ऐसे कर पाते हो, अस्तेय को ऑब्जर्व करते हो, तभी आप अच्छे पॉलिटिशियन बन सकते हैं, विचारवंत बन सकते हैं, शास्त्रज्ञ बन सकते हैं, आ, किसी सब्जेक्ट में अथॉरिटी बन सकते हैं। सो ऑब्जर्व अस्तेय और आपके टेक्निकल ड्रीम्स को रियलाइज करें इसी लाइफ में। अगला जो यम है वो है ब्रह्मचर्य। ये बहुत ही इसमें, इसके बारे में अलग-अलग विचार प्रवाह है, विचारधाराएं हैं। मेरा विचार ऐसा है ब्रह्मचर्य के बारे में कि सेलिबेसी मतलब केवल ब्रह्मचर्य नहीं है। तो मनुष्य अपने जीवन में अपने गोल्स अचीव जब करने लगता है तब उसके जीवन में डिस्ट्रैक्शंस आते हैं, और ये डिस्ट्रैक्शंस प्लेजेंट हो सकते हैं या अनप्लेजेंट हो सकते हैं। प्लेजेंट मतलब जैसे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आना, प्रमोशन मिलना, लव लाइफ में कुछ अच्छा कमिटमेंट की तरफ जाना, इत्यादि इत्यादि। और अनप्लेजेंट डिस्ट्रैक्शंस मतलब क्या है कि जो गोल अचीव करना चाहता है मनुष्य उसको डिले होना, उसमें डिले, डिनायल आना, या फिर क्रिटिसिज्म जो आता है जब गोल्स अचीव करते हैं तभी आपके काम पर, ये सब अनप्लेजेंट डिस्ट्रैक्शंस है। डिस्ट्रैक्शन कोई भी हो, प्लेजेंट या अनप्लेजेंट, हर डिस्ट्रैक्शन ये मुझे मेरी विजन से दूर लेके जा रहा है, इसके बारे में जागरूक होकर हर डिस्ट्रैक्शन से दूर रहना, किसी भी डिस्ट्रैक्शन को बलि नहीं पड़ना, उसमें गलीबल नहीं होना, ये है ब्रह्मचर्य। इसे अगर आप फॉलो करोगे तभी आप यशस्वी हो सकते हैं, क्योंकि आपका विजन जो है, आपका जो सपना है, ये आ, आ, आप हमेशा जागरूक रहेंगे कि मेरा सपना क्या है।
एक उदाहरण मैं आपको बताती हूँ। महाभारत में जब पांडवों का पराजय हुआ था द्यूत में, उसके बाद उन्हें वनवास और अज्ञातवास के लिए जाना पड़ा। तभी धर्मराज छोड़कर बाकी सभी का, द्रौपदी और बाकी चार पांडवों का ऐसा विचार था कि ये गलत है, हम अन्याय क्यों सहन करें, हमने युद्ध करना चाहिए। इसीलिए उन्होंने केशव को पूछा कि हम युद्ध करना चाहते हैं। तो कृष्ण ने उन्हें बताया कि आप युद्ध करना चाहते हो, उसको मैं, उसका मैं समर्थन करता हूँ, लेकिन अभी जो समय है वो योग्य नहीं है, क्योंकि अगर आपका विजन, आपका सपना प्रतिशोध है, रिवेंज है, तो आप अभी युद्ध कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका सपना अधर्म का विनाश करना है तो अभी जो आपको टाइम मिला है वनवास का, अज्ञातवास का, इसका इस्तेमाल अपने बल को वृद्धिंगत करने के लिए, आप पराक्रमी हो लेकिन और भी बलशाली बने और कॉन्टैक्ट्स बनाए, बढ़ाए, इसके लिए इस समय का आप इस्तेमाल करें ताकि आपका जो सपना है वो साकार करने के लिए आप उद्युक्त हो जाओगे, मोटिवेटेड रहोगे। अन्यथा आप भूल जाओगे कि मेरा एक्चुअली सपना क्या है, मेरा विजन क्या है। सो, ब्रह्मचर्य का पालन करें और अपने जो विजन है उसमें क्लैरिटी रखना ये आप कर सकते हैं और आपका सपना साकार होना, टेक्निकलर सपना साकार होना ये पॉसिबल हो सकता है इसी जीवन में। So dream in Technicolor. Next जो यम है, ऑब्जर्वेंस है, वो है अपरिग्रह, नॉन ग्रीडीनेस ऐसा उसको अंग्रेजी में कहा जाता है। लेकिन मेरे विचार ऐसे हैं कि लोभ जो है वो जरूर करे, अपने विजन का लोभ करे, मात्र किसी और के विजन के साथ तुलना न करते हुए अपने विजन का लोभ करे, तभी आप यशस्विता की तरफ जाने लगोगे, आपका ड्रीम आप रियलाइज कर पाओगे। एक छोटी सी कथा मैं आपको कह रही हूँ, सर्वश्रुत कथा है, मेरे ख्याल से ईसाप नीति की है या पंचतंत्र की। आ, दो बंदर रहते हैं और एक आ, आ, कैट होती है। आ, बंदरों को एक दिन केक का पीस मिलता है। सो दोनों झगड़ते रहते हैं कि मुझे इतना हिस्सा चाहिए, मुझे इतना हिस्सा चाहिए। तो ये जो कैट है, बिल्ली जो है, वो आकर कहती है कि देखिए मैं आपको एकदम इक्वल हिस्से करके देती हूँ, so that both will be satisfied. तो वो हाँ बोलते हैं। तो ये जो बिल्ली है वो क्या करती है, उसके असमान टुकड़े करती रहती है और बचा हुआ हिस्सा मतलब समान करने के बहाने खुद केक खाती रहती है और अंत में दोनों बंदरों के हाथों में केक का इतना सा भी पीस नहीं आता है।
मेरा कहना ऐसा है कि मनुष्य को बिल्ली भी नहीं बनना चाहिए और बंदर भी नहीं बनना चाहिए। अर्थात मुझे जो केक का पीस मिला है, ये मेरा बेसिक बैकग्राउंड है, इसके बारे में जागरूक हो जाए। बेसिक बैकग्राउंड मतलब मैं मुझे जो बौद्धिक क्षमता, मुझे जो फिजिकल क्षमता मिली है आ, उसके बल पर मैंने जो पढ़ाई की है, ये सब आपका बेसिक बैकग्राउंड है, इसके बारे में सबसे पहले जागरूक हो जाए। जब आप इसके बारे में जागरूक होते हो तभी आपको पता चलता है कि सभी का बेसिक बैकग्राउंड जो है, सभी की जो क्षमता है वो यूनिक है और इसीलिए हर व्यक्ति का विजन जो है वो भी यूनिक है। जब इसके बारे में मनुष्य जागरूक होता है तब अपने विजन को फॉलो करते हुए, अपने गोल्स को अचीव करते हुए वो किसी के साथ कंपैरिजन नहीं करता है और इसीलिए रैट रेस में नहीं रहता है, यशस्वी भी होता है लेकिन उसका माइंड रिलैक्स रहता है, वो स्ट्रेस फ्री रह सकता है। सो ऑब्जर्व aparigraha and make realise your dream in Technicolor. अगला जो यम है वो है अहिंसा। मतलब हमने जो चार यम अभी देखे हैं, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, इनका विदाउट एनी क्वेश्चंस ऑब्जर्व करना, उसे पालने की कोशिश हर समय रखना, यह है अहिंसा। उसे तोड़ने की कोशिश ये हिंसा हो गई। सो उसे पालने की कोशिश रखना, इंक्लिनेशन वैसे रखना, ये है अहिंसा। अगर ये पांच यम आप मनुष्य पालता है तभी मनुष्य की संयमी वृत्ति जो है ये डेवलप होती रहती है और ज्यादा वो मजबूत होती रहती है। और इसकी वजह से आपने ऑलरेडी देखा है, आप कीर्तिमान हो जाओ, आप कीर्तिमान बन सकते हैं, आप विचारवंत करके आपका नाम हो सकता है, आप पॉलिटिशियन बन सकते हैं, आप शास्त्रज्ञ बन सकते हैं। आपकी जो विजन है उसके बारे में आपकी क्लैरिटी जो है वो हमेशा जागरूक रह सकती है और इस विजन को रियलाइज करने के लिए रिलैक्स माइंड से प्रयत्न करना ये आप कर सकते हैं और यशस्वी हो सकते हैं। आपका टेक्निकल ड्रीम जो आपने देखा है वो एक्चुअली आप साकार कर सकते हैं। ये सब फायदे होंगे आपको संयमी वृत्ति को डेवलप करने के। इसके साथ साथ और क्या होगा, तो ब्रह्मांड ने आपके लिए जो सपना देखा है कि आपके काम से, आपके सकारात्मक विचारों से, आपके सकारात्मक कर्मों से और लोग प्रेरित हो जाए, ये ड्रीम, ये जो विजन है यूनिवर्स की आपके लिए, ये भी आपके समझ में आने लगेगी। और तीसरा, जब आप इसको, इसके बारे में जागरूक हो जाएँगे, तभी आपको एक गुरु का विजन जो उसने शिष्यों के लिए देखा है वो भी आपके समझ में आएगा। और वो ऐसा है कि हर मेरे शिष्य को ये रियलाइज हो कि मनुष्य जन्म का उद्देश्य क्या है, यही उसका सपना बने कि ये मुझे जानना है, इसमें क्लैरिटी आए। ये एक गुरु का सपना है हर शिष्य के लिए, इसके बारे में भी आप जागरूक हो सकते हैं। सो, आप स्टेप वाइज ये सब चीजें कर सकते हैं और यशस्विता प्राप्त कर सकते हैं। हर क्षेत्र में, जो क्षेत्र आप चूज करो उसमें आप यशस्विता प्राप्त कर सकते हैं, आपका ड्रीम रियलाइज कर सकते हैं। So dream big, dream CinemaScope, dream Technicolor. Observe करें संयम को और आपके ड्रीम्स रियलाइज होंगे। संयमी वृत्ति को डेवलप करने के लिए जो एक्सरसाइजेस है वो हम मेडिटेशन सेशन में देखने वाले हैं। सो, सब लोग मेडिटेशन सेशन के लिए तैयार हो जाइए। Everyone become ready for the meditation session. धन्यवाद।